नमस्कार आज हमारे हां मेहमान आये हुव हैं मिस्स उमा राउट तो आज हम इनसे कुछ सिखेंगे सवाईय के हैं तो आज हमें उमा दीदी हमें सिकते हैं जीखेता हैंने करूत जानी ऑमा लख में तो आज यह सीखते हैं दिदी से रवा की या सुजी की सेवया बनाने के लिए हमें बारिक सुजी चाहिए इसमें हम भाफ टीस्पून नमक डाल रहे हैं और इसको पानी से हम गुंद लेंगे जैसे हम रोटी के लिए आटा गुंदे वैसे ही इसको हम ढाक के रख देंगे चार घंटो के लिए और तीन गटे के बाद हम इसको एक बार निकाल की फिर मसल लेंगे अब हमारा आटा तयार है पानी में मैंने 2 टीस्पून नमक डाला है यह नमक का पानी हम हात में लगाते रहेंगे बीजविच में अब लोई हम हात में ले लेंगे आटे की और इसको थोड़ा धिरे खीच के इसमें इलास्टिसितिटी लाने की कोशिश करेंगे देखिए इ इसको हम ट्रिपल करके फिर इसके बाजो में ही इसको घुमाएंगे देखिए इस तरह यह हमारी सेकंड स्टेज है इसको फिर से हम खीचेंगे और एक लंबा रोब बनेगा देखिए अभी अंगुठे के अंदर से डाल रहे एक माला बनाई दुसरी पीछे के तरफ से गे और नम्हों एक मालाई अब भी रिपर जाे और पीछे के जाएंगे और जाए लोगा नहम आ कि नर्गान बनेखिए अविर्ट को ईसको फेचे को यह लए पार होरा ही हपि यह कर्णा काफी कठिन है पर करने से आ जाता है बारा आज अगर कोने अगर हम प्रैक्टिस करेंगे तो आ जाता है मैंने दोनों खिड़कों को रसी बांधी हुए और उस रसी के उपर हम ये सेवया डाल रहे हैं नीचे अच्छी चदर बिच्छाई है अगर सेवया रसी के उपर से नीचे गिर भी जाती है तो हम इसे उठा के अपने आटे में मि सेख सकते हैं इसलिए बच्चे भी सीखे तो अच्छी बात है और बच्चे कर सकते हैं ये ज़रूर है कि बहुत अच्छे से उन्हें नहीं आएगा पर आटलिस उन्हें पता तो चलेगा कि हां ऐसा भी कुछ होता है आज मैं भी ये 30 साल के बात कर रही हूं जब मैं याद है कि मैं ममी को सेवया बनाने में मदद करती थी अब जब उमा दिदी मुझे मिली और पता चला कि ये सेवया बनाते हैं तो मैंने सोचा कि चलो क्यों ना इस पर एक वीडियो बनाया जाए और आप सब के साथ सेवया बनाने का वीडियो हम शेयर करें ताकि आप भी इ सेवे यहां मोटी आएगी तो निराश नहीं होनाया है उसको फिर से बनानाः ऑचा बनास सेवे बनाते समय देखी ऐसे उसको गोल गोमाना है we are second step इया अभी माला बनाना हमारी third step है देखिए माला कैसे बंती है मालापन फिर से एक बार पिच्छे से लेंगे यह हमारी 5 इफ्ट स्टेप है और फिर नाक extrem now wew इसो डालेंगे यह लो पमें च्पक जायाईगी और उसको काटने कवि तरीका देखिए और जब आठा च्पक जाता है तो हाथ से आठा कैसे खिछना है यह देखिए आठा चिपकता है हाथ को पर वो निकल भी जाता है पूरा का पूरा आठा आठा आप हाथ पर जो लगा हुआ है देखिए अब युदि कैसे आठा निकालेंगे हाथ से सेवया अगर नीचे गिर रही है और वो सीधी है तो आप उसको वैसे ही रख सकते हो क्योंकि सुकने के पाथ हमें तो उसको तोड़ना ही है सेवया तयार है अब हम सेवयों की खेर भी बना सकते है या सेवयों का उपमा भी बना सकते है सेवया जनरली मार्च महने से लेकर में महने तक बनानी चाहिए क्योंकि समर होता है और समर में जल्दी सेवया सूख जाती है तो वो तूटती नहीं है इसलिए समर्स में ही सेवया बनाने चाहिए जिसे बादल का मौसम हो या ठंडा मौसम हो तो सेवया सूखती नहीं है वो त क्यार सब्सक्राइब जरूर किची